सो ही गाइस आज की इस वीडियो में आपको टॉप 3 बहुत ही ओसम दिखने वाले बैनर्स प्रवाइड करने वाले हूं जो कि आपको स्क्रीन पर देख रहे होंगे तो इनकी एक जिफ फाइल की लिंक मैंने डेस्क्रिप्शन में प्रवाइड कर दिया तो उसको आप वहां से किसी दर की इंट्रेस्टिंग वीडियो आगे भी अफ्लोड होने वाले हैं तो ना विदाउट विश्टी को मोर ताइम लेट्स केट इंडू आ तुट्रियल सबसे पहले तो हमें अपने पिक्सल लाइब को उपन कर लेना है उसके बाद में यह राइट साइड में आपको थ्री डॉर्ट्स पर क्लिक करना है उसके बाद में स्क्रॉल करके आपको वह बैनर जहां भी आपने एक्स्ट्रेक्ट कर आउज जी फाइल को उसको उपन कर ल इस पश्ट वाले टेक्स को मैं रख रहा हूं 60 और 60 करके मैं दन कर रहा हूं उसको कि और हम इसका फॉन रखेंगे इस बैनर के लिए मैं जिस फॉन का यूज कर रहा हूं उसका नाम है American Captain इसको इसको साथ करते हुँ करता कूए इसके साइज पर करते हुआ और इसका सइज में कर देता हूँ 105 कहां सुआ स्पास घ्रраз रग देते हैं उसके पर दें कतके हमें कर दें मुझे इसका size थोड़ा से ज्यादा लग रहा हूं तो मैं कम कर देता हूं इसका size कर देता हूं 95 के आसपास अभी सही है अभी simply है फिर से हमें relative position प्लिक करना है इस center में align करना नहीं भूलना है तो फिर हमें text हमारा सई से दिखेगा नहीं अच्छा इसकी बढ़ में simply हमें click करना है इसे position पर इसे move करके हमें यहां पर place कर देना है भी tick mark कर देना है फिर से हमाई text पर click करना है उसको हमें duplicate copy create कर लेना है उसको में इसको में रख रहा हूं 69 इसको में 9 लिख देता हूं और इसे ok कर देता हूं इससे भी हमें relative position पर click करके center में align कर लेना है उसके बादे simply position टूल का use करके इससे हमें replace करके move करके यहां पर ऐसे place कर देना है ऐसे कुछ तो मैं यहां पर आपको एक चीज़ दिख रहा होगे जो left side में YouTube है और right side में Instagram है हमें क्या करना है simply से मैं थोड़ा इसका size बढ़ा करता हूं 100 के आसपास उसके बाद में simply हमें position का use करना है और इसे हमें move करके लेके आना है इस YouTube के जो हमारी move करके हमें इस बिल्कुल YouTube से सटा हुआ इसे अपने text को place कर देना है वही काम हमें 9 के साथ में करना है इसका भी size में 100 कर देता हूं इसके बाद में इसको भी मैं position टूल का use करके इसे भी हमें Instagram से बिल्कुल सटा हुआ रख देना है कुछ ऐसे तो अभी हमारा इतना text काम हो चुका है अभी हमें क्या करना है simply प्लस के एकन पर क्लिक करना है और from gallery हमें पर लोगो कर लेना है तो मैंने एक logo download किया है internet से तो कुछ ऐसा दिखता है यह black color गाए तो मैं क्या करता हूं इसे white color कर कर देता हूं simply हमें यहाँ पर जाना है उसको यहाँ पर color पर क्लिक करना है और इसे enable कर देना है मैं इसका color white रख देता हूं तब तक के लिए यहाँ पर आपने logo का use कर सकते है और simply इसे transform करे relative position का use करके मैं इसे center में align कर देता हूं और just हमारा काम इतना complete हो चुका और हमारा vinyl भी बनके complete हूँ सो इन ही methods का use करके आप बाकी बैनस को edit कर सकते हो बाकी अगर वीडियो पसंद आ गई हो तो please वीडियो को like कर दिजेगा और please चैनल को subscribe करना मत भूलेगा कि किसी तरह की interesting वीडियो जाके भी upload होने वाली है बाकी मैं मिलूंगा जल्दी से आपसे अपनी next वीडियो में तब अपके लिए बाबे टिक केर थैंक्स पो वोचिंग